फ्रॉग फ्रॉग लैंड पर और फ्रेश वाटर के अंदर दोनों ही जगह पर रह सकता है। उसके अंदर टेंडेंसी है to live on the land as well as on the fresh water, in the fresh water. Class की बात करें तो ये एम्फीबिया क्लास से बिलोंग करता है और फाइलम कॉर्डेटा से, ठीक है। मोस्ट कॉमन स्पीशीज़ फ्रॉग की इंडिया के अंदर जो पाई जाती है वो है राना टिग्रीना। इनका बॉडी का जो टेम्परेचर है बॉडी का वो कांस्टेंट नहीं रहता है, वो बॉडी टेम्परेचर वेरी करता है विद the environment temperature, मतलब बाहर का टेम्परेचर जैसा होगा उसके मुताबिक बॉडी टेम्परेचर चेंज होता रहता है। इस तरीके के एनिमल्स को कहते हैं कोल्ड ब्लडेड या फिर पोइकिलोथर्म्स। आपने नोटिस किया होगा जो फ्रॉग का कलर होता है वो चेंज होता रहता है जब वो ग्रासेस में होता है या फिर कभी ड्राई लैंड में होता है, तो वह जगह के मुताबिक या फिर इन्वायरमेंट इन्वायरमेंटल कंडीशन के मुताबिक फ्रॉग का जो कलर होता है वो चेंज होता रहता है। ये जो एबिलिटी है कलर चेंज करने की, एनिमीज से हाइड करने की, प्रोटेक्ट करने की अपने आप को, इसको कैमोफ्लेज भी कहते हैं और ये इसके अंदर एबिलिटी होती है। They have the ability to change the colour to hide them from their enemies. ये जो प्रोटेक्टिव कलरेशन है इसको कहते हैं मिमिक्री। और आपने ये भी देखा होगा कि फ्रॉग जो है पीक समर जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है या फिर बहुत ज़्यादा सर्दी होती है तो उस दौरान फ्रॉग देखने को नहीं मिलते हैं, क्योंकि वो कहाँ चले जाते हैं इस दौरान, ये बिल के अंदर चले जाते हैं अपने आप को एक्सट्रीम हीट और एक्सट्रीम कोल्ड से बचाने के लिए अपने आप को कहाँ चले जाते हैं, ये डीप ब्यूरोज में चले जाते हैं, बिल में चले जाते हैं। इसे कहते हैं समर स्लीप। एस्टाइवेशन अगर समर स्लीप है और हाइबरनेशन अगर विंटर स्लीप है, ठीक है। ये बात हुई फ्रॉग की। अब बात करते हैं हम फ्रॉग की मॉर्फोलॉजी की। क्या आपने कभी फ्रॉग की स्किन को टच किया है? स्किन को टच किया हो तो आपने देखा होगा कि जो स्किन होती है वो स्मूथ होती है और स्लिपरी होती है, क्योंकि उस पर क्या प्रेजेंट होता है, म्यूकस प्रेजेंट होता है। स्किन हमेशा मॉइस्ट कंडीशन पर मेंटेन रहती है। कलर की बात करें तो डोर्सल साइड बॉडी का जनरली ऑलिव ग्रीन होता है विद डार्क इरेगुलर स्पॉट, जैसे डायग्राम में भी शो है। इसमें क्या है, स्किन जो है, जो कलर है डोर्सल साइड बॉडी का, डोर्सल जो साइड है मतलब जो सूरज की तरफ वाली साइड होती है वो जनरली ऑलिव ग्रीन होती है और इसके ऊपर डार्क इरेगुलर स्पॉट देखने को मिलते हैं। वेंट्रल साइड की बात करें तो स्किन यूनिफॉर्मली पेल येलो होती है। फ्रॉग कभी भी पानी नहीं पीता है, लेकिन ये क्या करता है, स्किन के थ्रू इसको एब्जॉर्ब करता है पानी को। फ्रॉग की बॉडी की बात करें तो ये हेड और ट्रंक में डिविजिबल होती है, नेक और टेल अब्सेंट होती है। माउथ के ऊपर की बात करें तो नोस्ट्रिल प्रेजेंट होते हैं, वो भी पेयर में। आईज बल्ड होती है, बाहर की तरफ निकली हुई होती है और कवर्ड हुई रहती है एक निक्टेटिंग मेम्ब्रेन से जो उसको प्रोटेक्ट करती है जब ये फ्रॉग पानी के अंदर होता है। On either side of the eye, आँखें दोनों दोनों तरफ किसी भी साइड पर देखें आप तो एक मेम्ब्रेनस टिम्पैनम जिसको ईयर से डिनोट किया, मतलब एक ईयर का काम करता है। टिम्पैनम क्या है, मेम्ब्रेनस टिम्पैनम जो कि ईयर का काम करती है, रिसीव करता है साउंड सिग्नल को। On either side of eye a membranous tympanum ear receive sound signal. ये क्या करता है, टिम्पैनम साउंड सिग्नल को रिसीव करता है। फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब मदद करते हैं स्विमिंग में, वॉकिंग में, लीपिंग में एंड ब्यूरोइंग में।
ठीक है, किस किस में? स्विमिंग में, वॉकिंग में, लीपिंग में और ब्यूरोइंग में। हाइंड लिम्ब की बात करें, जो पिछले वाले लेग है इसके फ्रॉग के, ये क्या होता है? फाइव डिजिट्स में होते हैं, फाइव डिजिट्स होती है इसके अंदर और ये लार्जर होते हैं, मस्कुलर होते हैं देन फोर लिम्ब। ठीक है, हाइंड लिम्ब की बात कर रही हूँ मैं। हाइंड लिम्ब क्या होता है? मस्कुलर होता है, लार्जर होता है और एंड इन फाइव डिजिट्स। ठीक है, देन फोर लिम्स। अगर हम फोर लिम्ब की बात करें तो फोर लिम्ब के अंदर सिर्फ चार डिजिट्स होती हैं, वहीं हाइंड लिम्ब की बात करें तो इसके अंदर पांच डिजिट्स होती हैं। फीट क्या होते हैं? वेब डिजिट्स, फीट के अंदर वेब डिजिट्स होती हैं जो स्विमिंग में मदद करती है। ये जो वेब डिजिट्स है ये क्या करती है? स्विमिंग में मदद करती है। फ्रॉग एग्जिबिट सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, इसके अंदर क्या होती है? सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म देखने को मिलती है, मतलब मेल फ्रॉग अलग होगा और फीमेल फ्रॉग अलग होगा। मेल फ्रॉग को डिस्टिंग्विश किया जा सकता है, अगर मेल, अगर कोई फ्रॉग आपको देखना है कि उसके अंदर ये मेल है कि फीमेल है, तो आप चेक करिए कि इसके अंदर साउंड प्रोड्यूसिंग वोकल सैक है कि नहीं है। अगर उसके अंदर साउंड प्रोड्यूसिंग वोकल सैक है then it will be the male frog. और साथ में आप कॉपुलेटरी पैड को भी देखिए कि जो फोर लिम्ब है, जो फोर लिम्ब है इसके फर्स्ट डिजिट पर एक कॉपुलेटरी पैड प्रेजेंट होता है। किसकी, किस पर? फोर लिम्ब पर फर्स्ट डिजिट पर कॉपुलेटरी पैड प्रेजेंट होता है। ये खास बात होती है मेल फ्रॉग की, जिसके थ्रू हम पता लगा सकते हैं कि ये मेल फ्रॉग है कि नहीं है, जो कि फीमेल फ्रॉग में एब्सेंट होती है। बात करते हैं एनाटॉमी की, तो बॉडी कैविटी जो फ्रॉग की है उसके अंदर डिफरेंट ऑर्गन सिस्टम देखने को मिलते हैं, जैसे digestive, circulatory, respiratory, nervous, excretory, reproductive system with well developed structure and function. ठीक है, ये सब ऑर्गन देखने को मिलते हैं जिनका वेल डेवलप्ड स्ट्रक्चर और फंक्शन है। मतलब जैसे हमारे अंदर जितने भी ऑर्गन्स प्रेजेंट है सेम उसी तरीके से फ्रॉग के अंदर भी देखने को मिलते हैं सभी सभी ये ऑर्गन। डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर क्या क्या होता है? एलिमेंट्री कैनाल होती है, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होते हैं। एलिमेंट्री कैनाल शॉर्ट होते हैं क्योंकि फ्रॉग कैसे होते हैं? कार्निवोर्स होते हैं। ठीक है, एलिमेंट्री कैनाल कैसी होती है? शॉर्ट होती है क्योंकि फ्रॉग कैसे होते हैं? कार्निवोर्स होते हैं। इसी वजह से जो लेंथ है इंटेस्टाइन की वो रिड्यूस हुई रहती है, कम हुई, छोटी होती है। माउथ ओपन होता है बक्कल कैविटी में। ठीक है, बक्कल कैविटी के बाद ये ईसोफेगस में खुलता है, फिर ईसोफेगस के बाद सॉरी फेरिंग्स में खुलेगा। माउथ ओपन होता है बक्कल कैविटी में, फिर ये बक्कल कैविटी लीड करता है फेरिंग्स में, और फिर फेरिंग्स में oesophagus, leads to the oesophagus through pharynx, that means पहले फेरिंग्स फिर उसके बाद ईसोफेगस। जैसे हमारे अंदर होता है nostril, buccal cavity, buccal cavity के बाद फेरिंग्स एंड then pharynx के बाद ईसोफेगस, देन ईसोफेगस के बाद क्या होगा? Stomach and then small intestine. Oesophagus short tube होता है जो स्टमक के अंदर ही खुलता है, जो फिर कंटिन्यू होता है इंटेस्टाइन में, फिर रेक्टम में और फाइनली ओपन होता है आउटसाइड बाय दी क्लोका, जैसे हमारे अंदर है। बस फ्रॉग के अंदर तो आप अपने आप से एनालॉगी रखिए। लीवर सिक्रेट करता है बाइल को जो गॉल ब्लैडर में।
लीवर सिक्रेट करता है बाइल को, जो कहाँ पर स्टोर हुआ रहता है, गॉल ब्लैडर के अंदर, ठीक है। लीवर से क्या सिक्रेट होता है, बाइल सिक्रेट होता है, जो एक्चुअली में जूस निकलता है, बाइल निकलता, लीवर से जो बाइल निकल रहा है वो कहाँ जाकर स्टोर हो जाता है, गॉल ब्लैडर के अंदर। पेंक्रियाज एक डाइजेस्टिव ग्लैंड है जो पेंक्रियाटिक जूस को रिलीज़ करता है और इस पेंक्रियाटिक जूस के अंदर क्या होता है, डाइजेस्टिव एंजाइम। फूड कैप्चर कर लिया जाता है बाइलोब टंग के थ्रू। कैसी टंग होती है इसकी, बाइलोब टंग होती है। फूड का digestion takes place by the action of H C L. Food का डाइजेशन कैसे होता है, एच सी एल के थ्रू और गैस्ट्रिक जूसेस के थ्रू जो स्टमक की वॉल से सिक्रेट हो रहा है। पार्शियली डाइजेस्टेड फूड जिसको काइम कहते हैं वो पास होता है स्टमक से to the first part of the small intestine. Small intestine के सबसे पहले पार्ट में, मतलब ड्यूडेनम के अंदर। तो partially digested food called chyme जो कहाँ से आ रहा है, स्टमक से आ रहा है, किसके अंदर, स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट में, that means duodenum के अंदर। ड्यूडेनम रिसीव करता है बाइल को कहाँ से, गॉल ब्लैडर से, और पेंक्रियाटिक जूस को कहाँ से, पेंक्रियाज से, through a common bile duct. तो कॉमन बाइल डक्ट से क्या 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 कौन कौन से जूस आ रहे हैं कॉमन बाइल डक्ट से, पेंक्रियाटिक जूस आ रहा है और बाइल जूस आ रहा है, ठीक है। ये सब के सब कहाँ जा रहे हैं, ड्यूडेनम के अंदर जा रहे हैं ये जूस जितने भी हैं, ठीक है। ड्यूडेनम क्या रिसीव कर रहा है, बाइल जूस को as well as pancreatic juice को, फ्रॉम कहाँ से, as a common bile duct. और ये कहाँ कहाँ से निकल रहे हैं, bile from the gall bladder and pancreatic juice from the pancreas. Bile emulsify करता है फैट को और पेंक्रियाटिक जूस डाइजेस्ट करता है कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन को। फाइनल डाइजेशन जो है इंटेस्टाइन में होता है। डाइजेस्टेड फूड जो है एक स्मॉल इंटेस्टाइन की इनर वॉल पर numerous finger like projection present होते हैं जिनको विलाई या फिर माइक्रो विलाई कहते हैं। ये क्या करते हैं, फूड का एब्जॉर्प्शन करते हैं। अनडाइजेस्टेड सॉलिड वेस्ट मूव होता है रेक्टम से और ये पास आउट हो जाता है क्लोका से, ठीक है। क्लोका से लास्ट एंट्री होती है जहाँ से बिल्कुल बॉडी के बाहर आ जाता है। क्लोका क्लोका से बिल्कुल जितना भी waste material undigested solid waste है वो सब का सब बाहर आ जाएगा, ठीक है। फ्रॉग की रेस्पिरेशन की बात करें तो लैंड पर और वाटर पर दोनों में ही दो डिफरेंट तरीके से, दो डिफरेंट मेथड के थ्रू ये फ्रॉग रेस्पायर करता है। वाटर में बात करें तो skin as a aquatic respiratory organ का काम करती हैं। वाटर के अंदर skin act as a aquatic respiratory organ, ठीक है। तो वाटर के अंदर कौन है, स्किन एक्ट, कौन एक्ट रेस्पिरेटरी ऑर्गन की तरह काम कर रहा है, स्किन काम कर रही है, जिसको क्यूटेनियस रेस्पिरेशन भी कहते हैं। जो डिजॉल्व ऑक्सीजन वाटर के अंदर प्रेजेंट है वो स्किन के थ्रू डिफ्यूज़न प्रोसेस के थ्रू क्या हो जाती है, डिफ्यूज़न के थ्रू ये बाय डिफ्यूज़न ये क्या करती है, वाटर के अंदर डिजॉल्व ऑक्सीजन एक्सचेंज हो जाती है थ्रू the skin. और किस प्रोसेस के द्वारा की जाती है, डिफ्यूज़न के द्वारा। लैंड पे बात करें तो बक्कल कैविटी, स्किन और लंग। देखो लैंड पे बात करेंगे तो तीनों चीज़, तीन चीज़ रेस्पिरेटरी ऑर्गन की तरह काम करेगी, buccal cavity, skin and lungs. लेकिन अगर वाटर की बात करें तो स्किन।
ठीक है, skin act as aquatic respiratory organ. Land की बात करें तो तीन दे रखे हैं इसमें, buccal cavity, skin and lungs act as a respiratory organ. Respiration जो लंग्स से हो रहा है उसको कहते हैं पल्मोनरी रेस्पिरेशन। लंग्स क्या होते हैं, पेयर, पेयर्ड स्ट्रक्चर होता है, elongated pink colour sac like structure होते हैं जो अपर पार्ट में, ट्रंक के अपर पार्ट पर प्रेजेंट रहते हैं, ट्रंक रीजन में, थोरैक्स रीजन में। एयर नॉस्ट्रिल से एंटर करती है बक्कल कैविटी के अंदर and then to the lungs. ठीक है, बक्कल कैविटी से कहाँ जा रही है एयर, लंग्स तक जाएगी। एस्टाइवेशन और हाइबरनेशन के दौरान गैशियस एक्सचेंज स्किन के थ्रू होता है। During aestivation and hibernation gaseous exchange किसके थ्रू होता है, स्किन के थ्रू होता है। याद रखने वाली बात है क्योंकि वो अपना मेटाबॉलिज्म बिल्कुल ख़त्म कर देता है हाइबरनेशन और एस्टाइवेशन के दौरान। That means lungs के थ्रू रेस्पिरेशन नहीं होगा बल्कि किसके थ्रू आ रहा होगा, स्किन के द्वारा होगा। ठीक है, ये बात थी एस्टाइवेशन और हाइबरनेशन के दौरान कि किस तरीके का गैशियस एक्सचेंज होता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रिवाइज़ करिए।